नमस्कार, स्वागत है सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आज हम आप सभी को पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई अपडेट के बारे में जानकारी देने वाले हैं। जैसे कि पोषण ट्रैकर ऐप में 12.7 का एक नया अपडेट आ चुका है। हमेशा की तरह पोषण ट्रैकर ऐप में जो इशूज़ है उसको फिक्स किया जा रहा है, लेकिन कुछ हो नहीं रहा है। मैं सीधे सीधे बोल रहा हूँ कि कुछ हो नहीं रहा है पोषण ट्रैकर ऐप में, समस्याएं वैसा कि वैसा ही है। चलिए जानते हैं आज पोषण ट्रैकर ऐप में क्या-क्या ठीक हुआ है। वीडियो आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। देखिए, जो नए नए अपडेट आते हैं तो उसमें प्रॉब्लम ठीक होनी चाहिए, लेकिन वो प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रही है। चलिए हम इसके बारे में जानते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे लिख देना है पोषण ट्रैकर। पोषण ट्रैकर लिख के जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपको अपडेट करने का ऑप्शन आ जाएगा, आप अपडेट कर लीजिएगा। हम यहाँ पे पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कर चुके हैं। देखिए यहाँ पे एक आपको डेट दिखाई दे रहा होगा, लास्ट अपडेट बाईस मार्च 2022। यानी पोषण ट्रैकर ऐप में भी समस्याएं चल रही है अपडेट को लेकर। और देखिए यहाँ पे जो अपडेट आया हुआ है, नया update, app forces update issues fixed, यानी कि हमेशा की तरह जो इशूज़ को फिक्स किया जा रहा है, लेकिन इशू जो है पोषण ट्रैकर ऐप से फिक्स ही नहीं हो पा रहा है। हम आपको हर एक वीडियो में आपको बताते हैं कि प्रॉब्लम कितनी है और कितनी अभी बाकी है, हम सभी वीडियो में आपको दिखाते रहते हैं। चलिए इस वीडियो में भी हम लोग देखते हैं कि क्या-क्या प्रॉब्लम ठीक हुई है। हम इसको अपडेट कर चुके हैं, आप लोग यहाँ से इसको अपडेट कर लीजिएगा। अपडेट करने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पे ओपन कर लेना है। ओपन आप जैसे ही करेंगे तो आप पोषण ट्रैकर ऐप के होम पेज पे आ जाएंगे। और सबसे पहली प्रॉब्लम आपको दिखा रहे हैं कि home visit. जैसे कि home visit काफ़ी दिनों से यहाँ पे सबमिट नहीं हो रहा है। home visit शेड्यूल को ओपन करेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं किसी भी कैटेगरी में जब हम लोग लाभार्थियों का डेट सबमिट करते हैं तो वहाँ पे क्या प्रॉब्लम आ रही है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं हमने अपडेट से पहले ही इस लाभार्थी का जो डेटा है वो हमने सबमिट कर दिया है। हालांकि एक बार दो बार करने पे नहीं सबमिट हुआ तो हम इसको तीन बार चार बार यहाँ पे सबमिट करते गए तो आखिर में ये जो लाभार्थी का डेटा है वो सबमिट हो गया है। आपको भी तीन बार चार बार लगातार कोशिश करना है। आज के लिए जो डेटा मिलता है उसको तीन बार चार बार कोशिश कीजिए तो आपका जो home visit का आज के लिए जो डेटा मिलेगा वो सबमिट हो जाएगा। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे लेट वाले ऑप्शन में। जैसे कि किसी कारणवश जो लाभार्थियों का home visit है उस दिन नहीं हो पाता है तो वो लेट में चला जाता है। तो लेट में जाने के बाद यहाँ पे जो इसको सबमिट करने का ऑप्शन पहले दे रहा था, काफ़ी दिनों से ऐसी प्रॉब्लम चल रही है। यहाँ पे आप लोग यहाँ पे टच करेंगे तो ये ऑप्शन खुलेगा ही नहीं। तो इस प्रकार की प्रॉब्लम देखिए नहीं ठीक हो पा रही है। काफ़ी दिनों से कितने भी अपडेट आ चुकी है लेकिन इसको अभी तक ठीक नहीं किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं जब तक ये जो रन वाला ऑप्शन है वो यहाँ पे नहीं दिखाई देता है तो समझिए कि आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं हुई है।
तो चलिए अब हम चलते हैं सीधे बेनिफिशरी वाली कैटेगरी में। जैसे कि इसमें भी देखेंगे कि thr करने में भी प्रॉब्लम आ रही है, बच्चों के ग्रोथ मॉनिटरिंग करने में भी प्रॉब्लम आ रही है, माइग्रेट करने में भी प्रॉब्लम आ रही है। तो कह सकते हैं कि पोषण ट्रैकर ऐप जो है वो पूरी तरीके से कितना भी अपडेट आए लेकिन ठीक नहीं हो पाता है। चलिए यहाँ पे हम एक लाभार्थी की कैटेगरी खोल के दिखा दे रहे हैं। अभी अभी हमने अपडेट करके जो गर्भवती महिला का कैटेगरी है इसको हमने माइग्रेट किया था। देख सकते हैं यहाँ पे नाम ज्योति कुमारी है। माइग्रेट तो हमने कर दिया है, बट यहाँ से जो नाम हटना चाहिए वो यहाँ से नहीं हट पाया है। वो धात्री महिला में यहाँ से ट्रांसफ़र हो चुकी है, लेकिन उसका नाम वहाँ से नहीं हट पाया है। देख, देख सकते हैं यहाँ पे ज्योति कुमारी का नाम यहाँ पे आ चुका है, लेकिन वहाँ से वो नहीं हट पाया है। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि एक दो दिन वेट कर सकते हैं तो लाभार्थी का जो नाम है वो यहाँ से हट जाएगा। नहीं तो आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे आ जाना है। थ्री डॉट पे क्लिक करके यहाँ पे जो डिलीट बेनिफिशरी वाला ऑप्शन देख रहे हैं, इस डिलीट बेनिफिशरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करके सीधे ही इस लाभार्थी को डिलीट कर सकते हैं। चलिए यहाँ पे हम डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दिए तो देख सकते हैं उस लाभार्थी का जो डेटा है यहाँ से वो हट चुका है।
ये जो thr की जो प्रॉब्लम है वो thr की प्रॉब्लम वैसा की वैसा ही है। आपको आधार वेरीफाई करना होगा तभी आप किसी भी लाभार्थी को thr दे पाएंगे। जैसे कि यहाँ पे जिनका आधार वेरीफाई हुआ है तो उनको आप लोग thr आसानी से कर सकते हैं, लेकिन जिनका आधार वेरीफाई नहीं हुआ है उनका आप लोग thr नहीं कर सकते हैं। लेकिन इस अपडेट में शायद हो सकता है कि आपका जो आधार वेरीफाई नहीं हुआ है वो वेरीफाई हो जाए, तो आप लोग इसको वेरीफाई करके देखिएगा कि वेरीफाई हो रहा है या नहीं हो रहा है। फिर उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि जो ये 0 से 6 माह वाले बच्चे हैं उनका नाम यहाँ से यहाँ भी ऑटोमेटिक चला जाना चाहिए, लेकिन वो नाम भी यहाँ से यहाँ ऑटोमेटिक ट्रांसफ़र नहीं हो पा रहे हैं। इसके लिए हमने आपको एक वीडियो के माध्यम से बताया था कि जिन बच्चों का नाम यहाँ से यहाँ नहीं जा पा रहे हैं उसके लिए आपको क्या करना है कि यहाँ पे मान लीजिए कि यहाँ पे जिसका 6 माह पूरा हो चुका है तो उस बच्चे का नाम आपको यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन करके ऐड कर देना होगा, फिर यहाँ से आपको डिलीट कर देना होगा। तो आपको यहाँ पे नए बच्चों का नाम इसमें से इसमें जोड़ देना है और यहाँ से आपको डिलीट कर देना है। इसी प्रकार से यहाँ पे है कि 3 साल जिन जिस बच्चे का हो चुका है तो उसको यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन करेंगे और यहाँ से डिलीट कर देंगे। आपको ऐसी प्रॉब्लम हो रही है, कैसे डिलीट करना है, कैसे नाम जोड़ना है, तो हमने इसके ऊपर एक ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। आप वहां से आसानी से देख के बच्चों का जो नाम है यहाँ से यहाँ ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और उसके बाद देखिए यहाँ पे जो बच्चों का ग्रोथ मॉनिटरिंग नहीं हो पा रहा है, हाइट वेट डाल रहे हैं लेकिन वहाँ पे सबमिट नहीं हो पा रहा है, या फिर उनका जो हाइट वेट है वो नहीं दिखा रहा है, तो इस नए अपडेट में आप लोग करके देखिएगा क्या-क्या ठीक हुआ है, क्या-क्या अभी प्रॉब्लम अभी आप लोगों के साथ हो रही है। आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी इस अपडेट में कुछ खास नहीं है।
तो उम्मीद है आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी प्रकार से नए नए इन्फॉर्मेशन समय समय पर मिलती रहे। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।